नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। महाशिवरात्रि की पर्व आने वाली है। महाशिवरात्रि की पर्व में हमें क्या क्या सामग्री चाहिए पूजन के लिए, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले देखिए, पूजन के लिए हमें भगवान शिव जी की शिव परिवार इस तरह से कोई फोटो, मूर्ति, विग्रह जो भी आपके पास है आप जरूर ले लीजिएगा। इसमें सभी वाहनों के साथ अगर इस तरह से बना हुआ रहेगा तो बहुत अच्छा है। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव जी के शिवलिंग स्वरूप की पूजन की जाती है और अगर आपके पास इस तरह का शिवलिंग है तो ले लीजिएगा, शिवलिंग का पूजा आप कीजिए। मंदिर में अगर पूजा कर रहे हैं तो आपको फिर फोटो विग्रह का जरूरत नहीं पड़ेगी, परंतु ये पूजा बहुत बड़ी पूजा होती है, चार पहर की पूजा होती है, तो घर पर भी आकर आप जरूर पूजा कीजिएगा। और एक पाटा आप जरूर ले लीजिएगा जिसमें हम भगवान शिव जी को विराजमान करेंगे। पाटा में बिछाने के लिए इस तरह का सफ़ेद या पीला कोई भी कपड़ा आप ले सकते हैं। इसके बाद देखिए, एक घी का दीपक आपको जरूर लेनी चाहिए जिसको प्रज्वलित करेंगे और उसके बाद पूजन शुरू करेंगे। कोई कोई महाशिवरात्रि के दिन घट स्थापना करते हैं, कलश स्थापना करते हैं, तो इसके लिए पाँच या सात अशोक के पत्ते आपको लेनी है। एक कलश में डालने के लिए एक हल्दी के एक गांठ, एक रुपया का कॉइन, दो इला दो एक इलायची, दो सुपारी, एक कॉइन वगैरह इत्यादि आपको लेनी है। एक फूल ले लेनी है। साथ में आपको एक पूर्ण पात्र चावल का लेना है जिसके ऊपर हम दीप कलश की स्थापना करेंगे। तो कलश स्थापना का वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा। वैसे मेरे सारे वीडियोस में कलश स्थापना कैसे किया जाता है वो बताया गया है। इसके बाद देखिए और क्या क्या हमें सामग्री चाहिए होगा। तो देखिए यहाँ पे कपूर हमें जरूर लेनी है, कपूर से हमें आरती करनी है। इसके बाद हमें लेनी है गुलाल, अबीर या गुलाल आप ले लीजिएगा, फागुन की महीना है, जरूर चढ़ाना चाहिए। इसके बाद भगवान शिव जी को चढ़ाया जाता है भस्म, तो आप भस्म जरूर ले लीजिएगा। अष्टगंधा अगर है तो अष्टगंधा ले लीजिएगा। चंदन, सफेद चंदन, पीला चंदन आप जरूर ले लीजिए। भगवान शिव जी को चढ़ाने के लिए तिल ले लीजिए, चावल ले लीजिएगा और धूप दीप ले लीजिए। एक माचिस आपको जरूर लेनी चाहिए। माता पार्वती के लिए यहाँ पे हमने लिया है सिंदूर और यहाँ पे छोटे छोटे दो डब्बे हैं, इसमें है एक हल्दी में, एक में है हल्दी और एक में है कुमकुम। तो इस तरह का अगर आपने डब्बा बना के रखा है तो ये भी आप लेके जा सकते हैं, बहुत हैंडी होती है। ठीक है, इसके अलावा और क्या सामान हमें चाहिए होगा, तो देखिए भगवान शिव जी को चढ़ाने के लिए हमें जनोई चाहिए, तो कम से कम एक जनोई तो आपको ले जानी चाहिए जो शिवलिंग पे आप चढ़ाएंगे। और अगर हो सके तो चार जनोई लेके जाइए भगवान शिव जी के लिए, गणेश जी के लिए, कार्तिक जी के लिए और नंदी बाबा के लिए चार जनोई आपको लेनी है। थोड़ी सी दक्षिणा आपको लेना है, वस्त्र स्वरूप कलावा लेनी है और रुद्राक्ष की माला आप जरूर ले लीजिएगा। कम से कम एक माला मंदिर में बैठ के आपको जप करना चाहिए। नमः शिवाय या ओम नमः शिवाय या महामृत्युंजय जप जो भी आप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए भगवान शिव जी को चढ़ाने के लिए आपको इत्र जरूर लेनी है।
इत्र लगाने के लिए इस तरह का कॉटन या रुई ले सकते हैं। अगर आपको बेलपत्र नहीं मिल पाता है तो आप इस तरह का चांदी या तांबे का या पीतल का बेलपत्र भी ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए भगवान शिव जी को क्या क्या चढ़ता है। सबसे पहले देखिए फूल फल में क्या सामान चाहिए होगा, तो भगवान शिव जी के लिए आपको बेलपत्र अति अवश्य ही लेनी है, ठीक है। अगर बेलपत्र नहीं मिला तो मैंने आपको बता दिया, इस तरह का चांदी का बेलपत्र आप यूज़ कर सकते हैं, कांसे का भी यूज़ कर सकते हैं। माता रानी को चढ़ाने के लिए आपको लाल फूल, गुलाब के फूल जो भी मिल जाए वो ले लीजिएगा। भगवान गणेश जी को भी गुलाब के फूल या लाल फूल चढ़ता है। भगवान शिव जी को सफ़ेद फूल चढ़ता है तो आप सफ़ेद फूल ले लीजिए, और अगर नहीं मिलता है तो पीला फूल भी चढ़ा सकते हैं। इसके बाद देखिए आपको अगर समी के पत्ते मिल जाता है, समी के पत्ते आपको जरूर चढ़ानी है, बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। कहते हैं कि एक समी के पत्ते हज़ार जो हमारे बेलपत्र है ना उनके समान होते हैं। इस तरह का अगर आंकड़े का फूल और पत्ते मिल जाए तो वो भी आपको भगवान शिव जी को जरूर चढ़ाना है। ये सारे चीज़ें शिव जी को बहुत प्रिय है। इसके बाद देखिए अगर आपको मिल जाता है ये आ, ये जो धतूरा का फल होता है ना, ये अगर मिल जाता है तो ये भी आप जरूर चढ़ा सकते हैं, ये भी बहुत अच्छा माना जाता है। और बेल जो है ना, बेल भी उस दिन आपको मिल जाएगी। पूजा के दिन मंदिर के बाहर ये सारी चीज़ें मिल जाती है, तो उस दिन आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। तो ये जो है ना, अब ये सारे सामान आपको लेनी है। इसके बाद देखिए फल में भोग प्रसाद में जो है ना बेर आपको जरूर लेनी है फल में। इसके अलावा केला का भोग चढ़ा सकते हैं, सीजनल फ्रूट्स का भोग चढ़ा सकते हैं। और लगभग सभी लोगों का जो इस दिन उपवास रहता है तो फल का भोग ही सबसे ज़्यादा उत्तम माना जाता है। फल के भोग के अलावा आप जो है ना कोई पंचमेवा का भोग भी चढ़ा सकते हैं, जो पंचमेवा हमारा होता है, या कोई मेवा का भोग चढ़ा सकते हैं। मीठा सफ़ेद चीज़ों का भोग चढ़ाया जाता है। आप इस दिन हो सके तो खीर जरूर बनाइए। मैं यहाँ पे आपको बतासा और रामदाना रख के दिखा रही हूँ, लेकिन आप जो है ना इस दिन शिवरात्रि के दिन खीर जरूर बनाइएगा। और भगवान शिव जी की सबसे प्रिय भोग जो होता है वो है भांग। अगर संभव है तो थोड़ी सी भांग की व्यवस्था करके आप भगवान को भांग जरूर चढ़ाइएगा। और इसके बाद जो है ना एक लोटा जल आप जरूर ले जाइए। और एक लोटा जल, जैसे हम लोग भोग ग्रहण करते खाना खाते हैं तो पानी पीते हैं, तो एक लोटा जल भी हमें चढ़ाना है, ठीक है। भगवान शिव जी की पूजा में अभिषेक जो होता है ना सर्वोत्तम जो है ना अभिषेक ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है। तो इसके लिए आपको गंगा जल थोड़ा लेना है, आपको पंचामृत लेनी है और शुद्ध जल लेनी है, ठीक है। ये जो पंचामृत है इसको आप अलग अलग ले सकते हैं, जैसे कि दूध, दही, घी, शक्कर, मधु इत्यादि अलग अलग ले सकते हैं। और पांच अलग अलग चीज़ों से भगवान शिव जी की आप चाहे तो आराधना कर सकते हैं, अभिषेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एक ही एक साथ मिला के भी ले जा चाहते हैं मंदिर में, जैसे पांच अलग अलग ले जाने की प्रॉब्लम है, तो आप एक साथ भी पांच को मिलाकर भगवान शिव जी के शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं, ठीक है। और सबसे पहले कैसे करेंगे, शुद्ध जल से स्नान कराएंगे, फिर पंचामृत से स्नान कराएंगे, फिर शुद्ध जल से स्नान कराएंगे। इस तरह से आपको स्नान करानी है।
और यहाँ पे देखिए महाशिवरात्रि की व्रत कथा का बुक अगर आपके पास है तो वो भी आप जरूर पढ़े, पढ़ाइए, जो है ना पढ़ना है चाहिए। और व्रत कथा के बिना तो कोई भी जो पूजा पर्वन होता है ना वो पूरा पढ़ता ही होता ही नहीं है। तो व्रत कथा हमें या तो सुननी चाहिए या तो पढ़नी चाहिए, वो भी आप लोग जरूर व्यवस्था कीजिएगा। और साथ साथ में आपको घी का दीपक तो जरूर लेनी चाहिए। घी का दीपक मैंने आप लोगों को पहले ही बताया, घी, दीपक और धूप बत्ती इत्यादि। और ये दिन माता पार्वती के साथ भगवान शिव जी की विवाह संपन्न हुआ था, तो इसीलिए माता पार्वती के इस दिन जो है ना आप लोगों को कम से कम पाँच, सात या सोलह श्रृंगार जरूर चढ़ानी चाहिए। तो देखिए इसमें मेहंदी, बिंदी, महावर वगैरह जो भी जो सुहाग के सामग्री होती है वो सामग्री आपको लेनी चाहिए। तो ये वो संपूर्ण सामग्री है जो भगवान शिव जी की पूजा में हमें लेनी चाहिए। और मंदिर में भी अगर आप पूजा करने जा रहे हो तो इसी में से थोड़ा-थोड़ा करके एक था-, थाली में आप सजा लीजिएगा और सभी सामान में से थोड़ा-थोड़ा करके एक थाली में ले लीजिए और थाली लेके जा सकते हैं। और अगर घर पर पूजा कर रहे हैं तो ये सभी सामग्री के साथ आप घर पर भी पूजन कर सकते हैं। आशा करती हूँ आज के वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है और अगर पसंद आई है तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, ओम नमः शिवाय। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।